नमस्कार, रागगिरी वीकेंड इंटर्व्यू सिरीज में आप सभी का स्वागत है आज हमारा सौभाग्य है कि हमारी महमान है पूरी दुनिया में कथक का एक परियाय मानी जाने वाली डॉक्टर उमा शर्मा जी उमा जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो मा जी ये हमारा सौभाग है कि हमें आपसे बातचीत करने का मौका मिल रहा है और जब इस तरह के बड़े कलाकारों से हमें रूबरू होने का मौका मिलता है तो हमारी पहली गुजारिश उनसे यही होती है कि हमें अपने बच्पन में ले चले या कहें कि हम उन्हें उनके बच्पन में ले चलें तो एक बार आपको भी हम ले जाना चाहते हैं बच्पन की उन गलियों में जहां शैतानियां थी बदमाशियां थी क्या कुछ याद आता है बच्पन का मेरा बच्पन से ही बड़ी श्यतान थी सारा वक्त तेक तो हमारा अब तो मुझे नजर भी नहीं आता मेरी बड़ी जिगरी दोस्ती जो मेरे घर के बराबर रहती थी अब उसके फादर जो थे इंस्पेक्टर जनरल पुलीस थे अब तक याद है वो एड्रेस पांच नंबर बजार रहती थे रटा हुआ है वो बच्पन मेरा वही गुजरा और सेंट टॉमस में मैंने स्कूलिंग करे तो खैर पड़ाई के साथ साथ ये सब वी चल रहा था लेकिन बहुत छोटी थी तो गुड़े-गुड़िया से सारा देन खैरिए पिर एक दिन हमने सोचा कि मेरा गुड़ा था उसकी गुड़िया थी तो हमने सोचा हम इनकी शादी करें तो मेरे पास एक स्टफ्ट हिरन था बड़ा सुंदर सा हिरन था उसमें गुड़े को हम बिठाके हिरन के उपर लेकर गए वो बाजू के गर में थी थोड़ा सा कॉलिनी में अपनी ही कॉलिनी में घुमाकर बरात सारे कॉलिनी के बच्चे इंखटे हो गए फिर वो वहां लेकर गए खेर गुड़िया फिर मेरे पास आ गई तो मैंने क्या किया यहीं बरत्रे पार्टी थी उसमें गुड़े-गुड़िया को प्रेजन्ट कर दिया तो कम से कम 15-20 दिन तक वो लड़की जो मेरी दोस्त थी उसने मेरे से बात नी करी नराज हो गई कि त तुम आ रहा था तुम गुड़िया मुझे दे देती नहीं रखना था तो खेर वो बात हुई उसके बात भी हम लोग वो जमाना ऐसा था तर वस नो क्राइम रात को ग्यारा बजे हम लोग खाने बाने से निबटके मेरी मेरी मदर और कॉलिनी की दूसरी लेडीज और हम चा लोग मंडी हाउस जाते थे, वाक करके, can you imagine at 11 o'clock, you can't even think about it now, it has changed so much, I always, मेरे दिल से एक आहा निकलती है, पूर दिल्ली, और दिल्ली का मंडी हाउस का चौरा हा, वो मुझे अभी तक याद है, जुर्मुट वाले पेड थे, और हम बच्चे आंख में चोली, खेला करते थ पेड़ों के अंदर चले जाया करते थे, गुफासी बनी वी थी पेड़ों की, खेल, चाट का बहुश रहुत था, एक आने में दो पकोड़ी मिलती, पहले चार पकोड़ी मिलती थी, तो भीमसें की दुकान थी, और भीमसें की दुकान अभी भी है, बेंगॉली मार्केट म तब धीमसें जिन्दा थे, तो भीमसें खोमचा लेकर बजार जो बिल्कुल लेन है, बेंगॉली मार्केट से चुड़ी हुई, वहां वो खोमचा लेकर बैठता था, तो हम बच्चे सब एक आने, दो आने, जो भी आने होते थे जुकत, इकटे करके जाते थे, और वहां उ वो छे देता था, फिर चार पे आ गया, जब वो दो पे आ गया, तो हमने पूरी टोली बना ली, और हम बहुत सारे पत्थर लेकर, हमने उसके खोमचे पर मारना शुरू किया, बहुत, तो ऐसी शतानियां बड़ी चला करती थी, स्कूल में भी मैं बहुत हसी मजाग करती र होता था, तो इतना मैं, और फिर उसके बाद कॉलेज पहुंचे, तो कॉलेज में भी मेरी शैतानी जानी थी, हम पांच का गुरूप था, और हम पांचों बैठते थे, एक दिन एक प्रोफेसर आती थी, हिस्ट्री की, वो नॉन स्टॉप बोलती जाती थी, तो हमें गुस् लिया और ऐसे मारा, वो जब बोल रही थी, वो तो उसके मुँ में वो लगा जाके, तो लड़कियां सब हमें एक्यूज करने लगी, ना तो खुद पढ़ती हैं, ना हमें पढ़ने देती हैं, खैर, फिर उसके बाद जब एक्जाम आए, और बच्पन में मैं बताना कि मैं बहुत लता के गाने गाया करती हैं, बहुत, मेरा सबसे बहरा गाना था, आएगा आने वाला, महल का गाना, इसलिए मुझे बड़ा दुख हुआ, बताते बताते बीच में लता की बात आ रही हूं, लेकिन देखिए, जीवन में आना जाना तो निखाई है, सब को आन है, और फिर जाना भी है, तो दुख होता है, बहुत दुख होता है, क्योंकि I was a great admirer, since my childhood, I used to copy her songs, बल्कि मेरे पिताजी तो ये कहा करते थे, मैं गाना बहुत गाती थी, मेरे पिताजी classical music का बॉल शॉप था, professional नहीं थे, लेकिन छोटी-छोटी बंदेश है, he was very impressed by young, बड़े गुलाम अली खासा, young, ओमकारना ठाको, especially ओमकारना ठाको, भजन वगरा बहुत गाया करते थे, तो ये सोसेते मैं गाना गाऊंगी, क्योंकि मैं गाने गाया करती थी, तो उन्होंने मुझे एक बंदेश सकाई थी, कोई अलिया बोले, अमुवा, ये बच्पन में गाया करती थी, करीब 11-12 साल की थी मैं, और डांस भी साथ में, लेकिन गाने जादा गाया करती थी, तो मेरे पिता जी और मेरी मदर जो थी, वो दोनों बड़े रिलिजिस्त हैं, और मेरे फादर बहुत योगा भ्यास करते थे, बहुत रिलिजिस्त हैं, मतलब पंडित घरानों का, जैसे घर होता है, सारा वकत पूझा, चौके में, मुझे अच्छी तरह याद है, हम लोग जूता लेकर अंदर उसी नहीं सकते थे, तो इसलिए वो जो और साहित थे बहुत पढ़ते थे, ये जो कविता आप देख रहे हैं, ये पेंटिंग लगी हुई है, इसके नीचे संस्कृत में कविता रचा करते थे मेरे पिताजी, संस्कृत के विद्वान थे, संस्कृत के अचारे थे वो, उनके बड़े पिताजी जो मेरे थे, वो भी संस्कृत आचारे, मतलब पूरा घराना जो था, संस्कृत में थे, सब, तो काफी मतलब इंफ्लूएंच जो था, सारा संस्कृत आइस था बिलकुर, तो पढ़ाई रिखाई तो हमें करने को कहा ही था, लेकिन उन्होंने कहा, कि साथ साथ में तुम गा जोली मार्केट में एक छोटा कमरा था, वहां सारे बच्चों को जब उन्होंने देखा, इन लोगों को बहुत शौक है, तो उन्होंने छोटा सा एक कमरा था, उसमें डान्स क्लास खूल थी, तो मैं जाका करती थी, बहुत छोटी थी मैं, जाका करती थी, और देखा करती कि ये बच्चे भी डांस कर रहे तो मैं भी करूँगी तो मैंने भी कथक करना शुरू कर दिया और सबसे पहले बच्पन के जो मेरे टीचर थे वो गिरवर्द है आज ही थे अब वो रहे ने वो चले गए अब फिर धीरे मैं आगे बढ़ती चली गई कॉलेज में पहुच गई कॉलेज में भी म्यूजिक अंडान सोसाइटी की प्रेजिडेंट बनी मुझे इलेक्ट किया गया चुराव हुए थे बाकायदा लेडी शिराम कॉलेज से मैंने कॉलेज किया था बहुत कॉंट्रिबूशन था मैं पॉट्री पेंटिंग बहुत करती थी बचपन से ही पेंटिंग में बहुत अच्छी थी पढ़ाई का मुझे मैं फ्रेंक्ली स्पीकिंग इतना शौक नहीं था मैं तो मैं बहुत ही डरती थी पर हिंदी में टॉप थी में हिंदी में मैं फर्स्ट या सेकिंड आया करती थी तो मेरा कॉंपटिशन एक दूसरी लड़की से होता रहता था तो बस यह से बजपन गुजरा गाते बजाते और गुडिया खेलते हुए पढ़ाई करते हुए और मैं यह भी जानना चाहूंगा कि चाहे स्कूल हो या फिर बात में कॉलेज हो टीचर्स बहुत कह सकते हैं कि बहुत ही आराम से आपको यह काम सौप देते थे कि यह नाटक तयार करना है डांस का मतलब नित्य नाटिका तया कराना है आप करा दो तो वो क्या बात थी जो आपके अंदर उनको दिखाई देती थी एक्चुली दे सो माई टेलेंट और हमारी जो प्रिंसिपल थी एक वाक्या और बताना चाहूंगी कि कभी-कभी जैसे कहते हैं ना चोर कोई इंस्पेक्टर बना देना तो जो शेतानी क और उनको भरोजा था कि ये जिम्मेदारी निभाएगी क्योंकि जब मेरे कॉलेज में वो फेट हुआ था तो उसमें एनुवल फॉंक्शन था कुल्चरल एक्टिविटीज तो मैं करती थी यूथ फेस्टिवल में बहुत गई यूथ फेस्टिवल में मैंने अपनी कुद क कॉंपोजिशन की थी गाने की चाई है काली घटा सम्तिंग मुझे अब शब्द याद में उड़ती है देखो हवा ऐसे में ना जा ना जारे ओ पर देशिया ये मैंने कंपोज किया था धून भी मेरी तो जब ये सब टैलेंट देखा उनोंने तो प्रिंसिपल बॉस वेरी ह हैपी विगाउज हमारा कोट कर्डा से कि यूट फ्यूटू में ताल्कटोरा गार्डंवें यूथ फैस्टिवल हुआ कर ता था था भोस बहुत सारे लड़के मुझसे बात करना चाहते थे लेकिन मैं किसी को घास में डालती थी मैं किसी से बात ही नहीं करती थी और सब मर से बल्कि लड़का acak मुझे याद है वो सारी राट ठंड में को सारी राट ठंड में iOS जब तक आएगी नहीं करेगी तब तक मैं अंदर निजाहूंगा टेंट में मैं गई ही ही नहीं मैं विल्कूल बात ही नहीं करी अमें अपने काम में तर erfolgा १ यह रहती थी तो ये सब बातें जो थी वो बड़ी याद आती है मुझे गुम फिर के कभी-कभी आज जो मैंने बातें कहीं हैं ये मुझे एकदम से याद आई है कि कैसे मैं यूथ फेस्टिवल में जाती थी गुड़े-गुड़िया से खेला करती थी और बच्पन में हम लोग हाग में चोली केलते थे मंडी आउस के यहां तक कि मैं आपको बताओं हम लोग छोटे-छोटे थे बिल्कुल हम लोग पैदल वॉक करके चले जाया करते थे इंडिया गेट में भी इंडिया गेट में जामुन के पेड़ अभी तक लगे हुए कभी-कभी दिन में हम लोग वॉक कार जाए करते थे तो जामुन चुना करते थे फिर उनको लाके हम घर में नमक डालके खाया करते थे तब कूलार एर कंडिशनर नहीं थे अब मुझे अच्छी तब पता है कि बंगाली मांकिट में पीछे की तरफ चोड़ी जगा थे वरंडा सा था उसमें खस का परदा मैं आपको क्या बताऊं तब का खस पूरे घर में खस की खुश्बू दोड़ा करते थे और ठंडे ठंडे पानी में हम गर्मियों के टाइम पे लेट जाया करते थे नलकों से यूँ ही पानी पीते थे तब ये सब आरो वारो लगाना ये सब केंट वेंग ये सब कुछ नहीं था नो फिल्टर डॉटर डारेक्ट नलके से ओक में लिया पानी लिया पानी पीया ये बच्वन के यादे और मेरे जो ताउजी थे उन्होंने मुझे गीता का मैं दस साल की थी तो मुझे पंधरवा अध्या गीता का कंट के याद करवा दिया था जिसका पहला शोक है अभी तक यादे मुझे उर्धो मूलम अधाशाकम अश्वत्तम प्राहु रभ्ययम चंतांसी यस्व परणानी यस्तम वेद सवेद में अधश्चोर ध्वम प्रसुतास्स्याशाका गुरप्रविधा विशे प्रवाला अधश्चु मूलानीनू संततानी कर्मानू बंदीनी मनुष्य लोके दसवर्ष की आयू में मेरे को पूरा अध्यान इसमें इंसान क्या कर्म करता है और उसको क्या करना चाहिए जब जीवन में वो आता है वो एक पूरा क्रिश्चन ने विस्तार रूप से दिखा रहे हैं कुमा जी थोड़ी देर पहले आप जिक्र कर रही थी अपने पिता जी का और हम सब जानते हैं कि वह संस्कृत के काफी विद्वान वेक्ती थे लेकिन उनका करना क्या उनके अंदर भी कलाओं को लेकर एक मर्म था क्या उनको भी कलाओं से वह भी जुड़े हुए थे किस तरह से इसकी वजह क्या थी कि कि एक संस्कृत के विद्वान में एक डान स्कूल शुरू किया इसकी क्या कहानी है वो खुद भी गायते थे बड़ी अच्छे आवाज थे उटी चुट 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 बंदज बादलरे उमाड घुमाड परसन लागे बीजुरी चामके मोराजिया डरागे बादलरे तो मतलब ऐसी चोटी चोटी बंदज बेरज में दू मामा चाही काना बेरज में दू यह बंदेशे मुझे याद है तो वो खुद भी गाया करते थे इसलिए जब उन्होंने देखा कि एक ही यहाँ पर आदमी है इस कॉलनी में बेंगौली मार्केट में जिनको कला से रुची है तो माबापों ने रिक्वेस्ट कि कि पंडी जी आप क्लास क्यों नहीं खोल देते तब उन्हों नहीं क्लास खोल एंड यह से अब इंस्पिरेशन मुझे मेरे पिताजी से मिला जिसको कला में खास्तोर से क्लैसिकल म्यूजिक उस वकात धौलपूर में धौलपूर महराज तब के जब मैं छोटी थी तब के धौलपूर महराज दस दस दिन की कॉन्फरेंस किया करते थे क्लैसिकल म्यूजिशन जाते थे छोटे से रभी शंकर पंडेतों काना ठाकूर और बहुत सारे तो उस जोख़ छोटे छोटे बाल गन्धर्व एक गन्धर्व करके बाल गन्धर्व था और मास्टर रतनलाल जिसके गाने बड़े चला करते थे, उसको बाद में सुनते हैं, कि वो कैलकटा गया था, दिलिप चंदर बेदी, भारतिय अकला केंदर में, मैं उनसे मिली थी, जब मैंने भारतिय अकला केंदर जोइन किया था, कथक क्लास के लिए, सीरियस ट्रेनिंग मेरी शुरूई थी, गुरू शंभू शाचे, लगनव गराना और जैपूर गराना, दोनों, आफ्टर दिस इस आफ्टर कॉलेज, कॉलेज तक तो मैं अपने स्कूल कॉलेज की कल्चरल एक्टिविटीज में थी, उमा जी के साथ इस बातचीत में अभी एक ब्रेक का वक्त है, कल एक बार फिर उमा जी से बातच होजे हम से जरूर जुरिएगा